नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Maa MeshRashi की अगर माँ है तो उनका जो संपूर्ण व्यक्तित्व है वो किस प्रकार का होगा, उनके जो संस्कार होंगे वो किस प्रकार के होंगे, सभी के बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर हर एक राशि की माँ है, उनके, उनका जो नेचर है, उनका जो स्वभाव है, उनके जो संस्कार है, उनका संपूर्ण व्यक्तित्व है वो किस प्रकार का होता है, उसके संदर्भ में वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Maa MeshRashi की जो माँ है उनका संपूर्ण व्यक्तित्व किस प्रकार का होता है। अभी एक बात तो इसमें काफ़ी सरल है कि माँ के, माँ का जो व्यक्तित्व है वो अपने आप में ही काफ़ी महान होता है और वो शब्दों से बयान करना कठिन है। और ये जो भावना है या फिर ये, ये जो रिलेशनशिप है वो अनुभव की जा सकती है, शब्दों से भी ज़्यादा उसका मोल होता है। लेकिन ऐसी भी बात होती है कि उनका जो व्यक्तित्व होता है वो कई दफ़ा अलग सा मालूम होता है। प्रेम का प्रत्यक्ष अनुभव हर एक राशि का अलग-अलग होता है। तो माँ का जो अनुभव है राशि के संदर्भ में भी या फिर उनका जो प्रेम है वो भी राशियों पर बहुत ज़्यादा टिका रहता है। तो उसी के बारे में Maa MeshRashi की अगर माँ है तो उनका जो व्यक्तित्व होगा वो किस प्रकार का होगा। देखिए, होता क्या है कि जैसे आप सभी को पता भी है कि जो Maa MeshRashi है, इस Maa MeshRashi का स्वामी मंगल है और ये जो राशि है मंगल की पॉजिटिव राशि है। तो Maa MeshRashi की जो माँ होती है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड होती है और बहुत सीधी-सीधी मालूम होती है। कई दफ़ा अगर आपकी Maa MeshRashi की है तो आपने ये महसूस भी किया होगा कि बाकी जो बच्चे हैं या फिर आपके जो फ्रेंड है या फिर आपके मित्र हैं, उनकी जो माँ है वो काफ़ी ज़्यादा लवेबल है, बहुत ज़्यादा प्रेम करते हैं और कभी भी मारना पीटना ये बात उनसे नहीं होती। लेकिन अगर Maa MeshRashi की माँ है तो उनका जो स्वभाव है वो थोड़ा सा शॉर्ट टेम्पर्ड होता है। मारना पीटना ये बातें काफ़ी आम होती हैं। मतलब यहाँ पर दो तीन बातें हैं वो जान लेना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। हालाँकि आपने वो अनुभव भी की होगी कि Maa MeshRashi की जो माँ होती है वो ज़्यादा से ज़्यादा एक दो बार आपको कोई भी बात कहेगी, अगर आप नहीं मानते या फिर फिर भी आपसे कोई गलती होती है तो फिर उनकी जो ज़ुबान है वो नहीं चलेगी, उनके हाथ चलेंगे। तो उनका वही मानना होता है कि उनके पास पेशेंस जो है वो थोड़ा कम होता है। तो अगर बात बातों से अगर बात नहीं बन रही है तो लातों से ज़रूर बनेगी। तो यही बात होती है कि उनका जो व्यक्तित्व होता है वो थोड़ा सा डिसिप्लिन वाला होता है कि एक्शन ओरिएंटेड होता है। ये जो राशि होती है उनका जो व्यक्तित्व होता है वो एक्शन ओरिएंटेड होता है। मतलब अगर कोई बात सॉल्व नहीं हो रही है तो फिर वो जो बातें हैं वो एक्शन से वो उनका वही मानना होता है। तो इसी वजह से जिनकी Maa MeshRashi की होती है वो जो संतान होते हैं वो काफ़ी डिसिप्लिन होते हैं। मतलब अगर माँ ने कोई भी बात कह दी तो वो अंतिम हो जाती है। घर पर भी माँ का जो हुक्म होता है वो अंतिम होता है। कई दफ़ा पिता के जो शब्द होते हैं या फिर उनकी जो कमांड होती है उससे भी ज़्यादा वज़न माँ के शब्दों का होता है। विद्या में भी या फिर अगर जो भी आप पढ़ाई करते हो उसमें भी माँ ने अगर कोई बात कह दी तो आपको वो करनी ही है। कोई भी बात, छोटी मोटी बात है, लेकिन इसका दूसरा अंग भी होता है जो कि माँ के प्रेम का होता है। अब ये जो अंग होता है वो भी काफ़ी अलग मालूम होता है। मतलब जो माँ खाने पीने के मामले में या फिर शिक्षा के मामले में इतनी सख्त है, लेकिन अगर कोई भी अब अगर उनको बात आपको देनी है तो उसमें वो कभी आगे पीछे नहीं देखती। मतलब कि अगर आपको कोई गिफ्ट देना है, अगर आपको कोई खिलौना चाहिए, तो उसके संदर्भ में वो कभी ये नहीं देखेगी कि उस खिलौने का या फिर आपकी जो भी मांग है उसकी कीमत कितनी है, वो कितना महंगा है या फिर वो नहीं मिल रहा है, तो कैसे भी करके वो जो खिलौना है या फिर जो भी बात आप मांगते हो वो आपको देगी ही। तो उस बात पर वो काफ़ी एक्सट्रीम होती है। मतलब अगर करना है, अगर आपको देना है तो देना ही है। उसके सामने उस खिलौने की कीमत क्या है वो मायने नहीं रखती। उनकी एक बात बहुत अच्छी होती है कि अगर आपको उनको कुछ देना है तो वो आगे पीछे नहीं देखेगी। तो ये बात बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। दूसरी ज़्यादा बहुत इंपॉर्टेंट बात, आज के ज़माने में तो ये बात काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है कि खेल का जो मैदान होता है वो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है, बहुत महत्वपूर्ण होता है। वो हमेशा आपको कहेगी कि खेल में कभी पीछे नहीं रहना, खेल कूद में हमेशा आगे रहना चाहिए। यद्यपि आपका जो जो शिक्षा है उसमें भी अगर आप थोड़े आगे पीछे हो गए तो चल सकता है, लेकिन खेल के मैदान में आपको हमेशा आगे ही रहना है।
इसी वजह से जो संतान Maa Me Shrashi की माँ की है, उनकी जो खेल कूद की जो भावनाएँ होती है वो काफ़ी अच्छी दिखाई देती है। खेल कूद के मामले में वो काफ़ी आगे दिखाई देते हैं और वहाँ पर भी उनका यही आदेश होता है कि खेल कूद के मामले में कभी भी पीछे नहीं रहना। और बाकी के आपके जो भी बातें हैं, मन मतलब आपके, आपको अगर कोई अच्छे आपका जो रहन सहन है, खाना पीना है, जो भी बातें हैं वो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा मायने रखती हैं। मतलब आपको जो भी अच्छा है वही हमेशा देती रहेगी। उनके लिए दो बातें सबसे बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती हैं कि उनके शब्द के आगे आपने कभी भी कुछ भी नहीं कहना है। अगर वो बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाती है तो उनके शब्द के आगे अगर आप कुछ कहते हो तो आप उनसे वो कभी भी बर्दाश्त नहीं होगा। तो वही बात होती है, कई दफ़ा जो संतान होती है वो भी काफ़ी होशियार होती है कि माँ का ये जो स्वभाव है वो बहुत ही बचपन से वो अच्छी तरह से भांप लेते हैं और जब भी माँ बहुत ज़्यादा गुस्से में होते हैं तो कभी भी कुछ भी नहीं कहते। उनकी जो भी मांगे हैं तो जब भी आप कुछ अचीव करते हो उसी समय वो उनके सामने रख देते हैं और वो जो मांगे हैं वो पूरी भी होती है। तो Maa Me Shrashi की जो माँ होती है उनके बारे में ये बातें बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण और लागू होती है। अंतिम देखा जाए तो उनका यही बात होती, उनकी यही बात होती, किसी भी माँ के बारे में यही बात होती है कि उनकी जो संतान है वो अटमोस्ट बहुत ही आगे निकल जाए या फिर बहुत ही ऊंचाई वो पा ले। तो Maa Me Shrashi की जो माँ होती है उनकी भी अंतस्थ इच्छा वही होती है कि उनकी जो संतान है वो काफ़ी आगे निकल जाए। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात वो अपने जो संस्कार है उनके उसके बारे में हम कह सकते हैं कि वो संतान को हमेशा एक बात कहेगी कि कभी भी किसी पर भी डिपेंड नहीं रहना, माँ पर भी कभी डिपेंड नहीं रहना, अपना जो काम है वो अपने ही द्वारा पूरा करना, किसी की मदद कभी नहीं लेना, अपने बलबूते पर ही आपको आगे बढ़ना है। अगर आप खुद की मदद करते हो तो ही ज़माना या फिर लोग आपकी मदद करेंगे, या फिर नहीं भी करेंगे तो भी आपको अपने बलबूते पर ही आगे बढ़ना है। अब ये जो बात होती है, ये बात स्वयं Maa Me Shrashi की जो माँ होती है उनमें ये बात बहुत ज़्यादा देखी जाती है और यही जो संस्कार है जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, वो यही संस्कार अपने संतान को भी देती है। तो यही बात होती है। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, बहुत ज़्यादा बचपन से ही इसी प्रकार का जो थोड़ा सा डिसिप्लिन या फिर जो मारपीट वाला हम अलग भाषा में अगर कहें तो उनकी जो दहशत होती है वो बच्चों पर, संतान पर इतनी होती है कि उनके जो बच्चे हैं वो काफ़ी ज़्यादा बड़े होने के बाद भी, मतलब 20-22 उम्र के बाद भी वह अपने माँ के जो आदेश होता है, उनकी जो कमांड होती है, उसके आगे कह नहीं पाते और बोल नहीं पाते, जो कि अच्छी भी बात है। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, MeshRashi की जो माँ होती है उनकी उम्र चाहे कितनी भी ज़्यादा हो, वह हमेशा एक्टिव रहती हैं, हमेशा हार्ड वर्किंग रहती है। घर पर उनका, जैसे मैंने कहा कि उनकी जो कमांड है वो घर पर रहती है, लेकिन उनका घर पर जो अटेंशन है वो भी काफ़ी अच्छी तरीके से देखा जाता है। काफ़ी बारीक बारीक जो बातें हैं उन पर उनका ध्यान काफ़ी अच्छा होता है। इनकी एक जो बात होती है वो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और काफ़ी अलग भी होती है। अगर कोई खुशी की बात है तो वो जो खुशी है वो अंदर से एंजॉय करो और जो भी अपनी भावनाएं हैं वो कभी भी दबा के नहीं रखना। अगर बर्थडे है, अगर किसी प्रकार की पार्टी है या फिर उनकी संतान के बारे में कोई भी अगर ऐसी बात है जो कि काफ़ी अच्छी है, अगर उनके संतानों में काफ़ी अच्छे नंबर्स लाए हैं या फिर उनकी कोई बर्थडे है या फिर कोई भी बात एक उत्सव की तरह वो सेलिब्रेट करती है बहुत जी जान जी जान से। मतलब उस वक्त वो यह नहीं देखती कि मैं क्या हूँ, बस उनका जो माँ का जो प्रेम है वो उसमें उमड़ के ज़्यादा दिखाई देता है। तो ये बात MeshRashi की जो माँ होती है उनमें काफ़ी ज़्यादा दिखाई देती है। और संतान के मामले में अगर देखा जाए तो वो संतान को पूरी तरह से फ्रीडम देती है। मतलब अगर उनको किसी भी क्षेत्र में आगे बढ़ना है तो वो ये कभी नहीं देखेगी कि ये जो क्षेत्र है वो छोटा है, बड़ा है या फिर अपने स्टैंडर्ड का नहीं है, ऐसा कभी नहीं देखेगी और अपने संतान के लिए किसी भी प्रकार का हार्डवर्क कर सकती है। अगर परिस्थिति या अगर फाइनेंशियल स्टेटस काफ़ी लो है और पैसों के वजह से अगर संतान की जो विकास है, प्रोग्रेस है, वो अगर रुक रही है तो MeshRashi की जो स्त्री होती है या फिर माँ होती है वो किसी भी लेवल तक मतलब आगे जाके खुद कोई काम करेगी और संतान की जो भी इच्छा अपेक्षाएं हैं वो पूरे करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करती है। तो ये बात, और उनका जो लगाव होता है वो काफ़ी ज़्यादा देखा जाता है। मतलब मैंने जो शुरुआत में बात कही कि वो काफ़ी सख्त होते हैं, कमांडिंग नेचर के होते हैं, काफ़ी ज़्यादा एक्टिव होते हैं या फिर एक्शन ओरिएंटेड होते हैं, वो जो सभी बातें होती है वो संतान केवल और केवल संतान अपने लाइफ में आगे बढ़े इसी वजह से देखी जाती है। तो शुरुआत में अगर देखा जाए, इनके जो नेबर्स होते हैं उनसे भी अगर पूछा जाए तो ये जो MeshRashi की जो माँ होती है वो वो जल्दी से कहेंगे कि काफ़ी सख्त है, लेकिन अंदर से अगर देखा जाए इसके जो परिणाम होते हैं, जब भी इनकी जो संतान होती है वो जब बड़ी होती है तो उसके जो परिणाम होते हैं, उसके जो अच्छे परिणाम होते हैं वो संतान में देखे जाते हैं।
इनके संतान भी इनके मित्रों को यही कहेगी, चाहे माँ कितनी भी सख्त हो, लेकिन जब भी हम बीमार होते हैं, जब भी हमें कोई हेल्थ इश्यूज रहती है, तो वही माँ, जो माँ है वो मोम से भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है। तो यही सभी खूबियाँ Maa MeshRashi की जो माँ होती है उनमें देखी जाती हैं। आपके इसके संदर्भ में अनुभव क्या है? आपको ये जो वीडियो है इनमें बताए गए विचार कैसे लगे, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।